गरुड़ पुराण के आचार कांड में मास उपवास व्रत का निरूपण। ब्रह्मा जी ने पुनः कहा, अब मैं आपसे मास उपवास नामक उस सर्वोत्तम व्रत का वर्णन करूँगा, जिसका पालन वानप्रस्थ संन्यासी और नारी को करना चाहिए। अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि में उपवास रखकर तीस दिन पर्यंत इस व्रत को धारण करने का विधान है। व्रत आरंभ के समय सर्वप्रथम भगवान विष्णु से इस प्रकार प्रार्थना करनी चाहिए कि हे विष्णु, आज से लेकर जब तक आपका शयन उत्थान नहीं हो जाता है, तब तक तीस दिन पर्यंत बिना भोजन किए ही मैं आपका पूजन करता रहूँगा। हे विष्णु, यदि मैं अश्विनी और कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में द्वादशी से लेकर दूसरी द्वादशी तिथि के मध्य मृत्यु को प्राप्त हो जाता हूँ तो मेरा ये व्रत भंग ना हो। इस प्रकार प्रार्थना करने के पश्चात प्रातः मध्यान्ह तथा संध्या काल में स्नान करके उपासक गंध आदि से भगवान हरि का देवालय में पूजन करे, किंतु व्रती को शीर में उपटन तथा सुगंधित गंध लेप आदि नहीं करना चाहिए। द्वादशी तिथि में भगवान हरि की पूजा करके व्रती ब्राह्मणों को भोजन कराए। एक मास तक हरि का व्रत करने के पश्चात व्रती पारना करे। यदि व्रतधारी इस अवधि के मध्य मूर्छित हो जाता है तो उसे दुग्ध आदि का प्राशन कर लेना चाहिए, क्योंकि दुग्ध आदि का पान करने से व्रत विनष्ट नहीं होता। इस प्रकार मास व्रत करने से भक्ति और मुक्ति दोनों प्राप्त होती हैं।